एक बार की बात है, काशी नाम का एक गरीब मच्वारा नदी किनारे बैट कर कुछ सोच रहा होता है मचली पकड़ने का ये खी जाला था, वो भी सारा फट गया अब केसे मचली पकड़ूंगा और केसे गर चलेगा जैसे ही काशी वहाँ से उठकर जाता है, तभी नदी से एक मचली फड़ फड़ाते हुए खिनारी पर आ जाती है तुझ अकेली मचली को पकड़ कर मेरा और मेरा परिवार का कुछ नहीं होगा इतनी चोटी सी मचली को नातों में बेच सकता हुँ और नाहीं पका कर और अपने परिवार का पेट बर सकता हुँ इसलिए तुझ जा वापस नदी में काशी उसे वापस नदी में धखेला देता है पर वो मचली फिर नदी से बाहर आ जाती है काशी फिर उसे पानी में डाल देता है काशी जब भी उसे पानी में डालता मचली हर बार नदी के पानी से बाहर आ जाती काशी को एक टूटा मटका दिकाई पड़ता है वो उसमें पानी भर कर मचली को उसी में डाल देता है और उसे उटा कर अपने घर ले जाता है घर पहुंचते ही काशी की बेटी मुनिया की नजर मचली पर जाती है बाबा ये मचली तो बहुत ही सुन्दर है पर बाबा शायद इस मचली को चोट लगी है वो देखो शायद इसे वज़े से ये मचली बार बार पानी से बाहर आ रही थी जैसे मुझे बता रही थी कि उसको चोट लगी है बाबा इस मचली को मुझे दे दो मैं इसका पूरा ज्यान रखूंगी देखना ये मचली जल्दी ही टीक हो जाएगी तब ही काशी की पत्नी निर्मला बोल पड़ती है हमारे काने को तो पूरा नहीं पड़ता इस मचली को कहां से किलाएंगे इसे भी तो कुछ चाहिए ना खाने को मा आप चिंता ना करू मैं रोज अपने खाने से एक टुकड़ा इसे भी खिला दिया करूंगी चूटा सा तो इस मचली का पेट है रोटी के एक टुकड़े से ही भर जाएगा अगले दिन मुनिया खाना खा रही होती है वो मचली उसी के सामने रखी थी तो मुनिया वो खुद भी काती है और चोटा तुकड़ा तोड़ तोड़ कर उसे भी खिलाती है ऐसे ही कई दिन बीद गए मुनिया रोज अपने खाने से एक टुकड़ा मचली को जरूर खिलाती ऐसे मचली के लगी चोट अब टीक हो चुकी थी मुनिया मचली से बहुत प्यार करने लगी अगले दिन जब मुनिया सो कर उटी तो उसने क्या देखा उस मचली के मुँ से एक मोती बाहर निकल कर गिरा वो देखकर मुनिया शोर मचा कर अपने मा बाबा को बुलाती है मा बाबा चल दी आओ यहाँ मुनिया की आवाज सुनते ही दोनों उसके पास दाउट चले आते हैं क्या हुआ मुनिया? मा वो देखो पानी में मोती मैंने देखा अभी इस मचली ने अपनी मुँ से यह मोती निकला काशी बड़ी ही हैरानी के साथ उस मोती को अपने हाथ में उटाता है और मोती को अलट पलट कर देखता है ये तो कोई साधारन मोती नहीं है ये मोती बहुत कीमती है बचपन में मेरे दाजा जी ने मुझे एक बार इसके बारे में बताया है मचली को निकलने हुए मोती बहुत कीमत होता है इसका मतलब ये मोती हमारा है अब हम गरीब नहीं है इस मचली ने हमारी गरीबी दूर कर दी ये सब मुनिया की वज़ा से हुआ है ये सुमती ही निर्मला बहुत कुश होती है मानो उसका खुशी का कोई ठिकाना ना हो अब हमारी गरीबी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी ये सब इस मचली की वज़े से हुआ है अगर मैं इसे मार देता तो हम कभी अमीर नहीं होते आज के बाद मैं कभी मचली नहीं पकड़ूँगा अपने लिए जमीन करीद कर उस पर केती बड़ी किया करूँगा मोती हमारे लिए बहुत है निर्मला काशी को कोई काम नहीं करने देती धीरे धीरे काशी और उसका परिवर बहुत आमिर बन जाते है मुनिया अपने खाने से एक टुकड़ा मचली को रोज खिला थी तो मचली रोज एक मोती अपने मूँ से उन्हें निकाल कर देती है निर्मला उन मोतीयं को एक डिब्बे में संभाल कर रखने लगी एक दिन मुनिया बहुत बीमार हो गई तो वो मचली को खाना नहीं खिला सकती मा मेरी तब्यत टीक नहीं उटा भी नहीं जा रहा मुझसे तो आज आप अपने खाने से मचली को खाना खिला देना टीक है जब तक तुम तीक नहीं होती मैं मचली को खाना खिला दिया करूंगी एश में आराम के चमक में, निर्मला मचली को खाना खिलाना भूल गई, तो मचली ने भी मोती देना बंद कर दिया ये क्या? आज तुमने कोई मोती नहीं दिया? ये कैसे हो सकता है? मुझे मोती चाहिए बस ये मचली हमने तुझे अपने घर में रखा, तुझे काना खिलाया, एक दो दिन तुझे काना नहीं मिला तो तुने मोती भी नहीं दिया, दे मोती निर्मला मचली को अलट पलट कर देखने लगी, फिर भी मचली ने अपने मुझे मोती नहीं निकला गुस्से में आकर निर्मला मचली को पानी से बाहर फेक देती है तब ही मचली थड़प थड़प कर मर जाती है निर्मला, ये तुमने क्या किया? इस मचली को क्यों मर दिया? ये रोज मुझे मोती देती थी पर एक दो दिन से मुझे इसने एक भी मोती नहीं दिया तब ही वहाँ मुनिया भी आ जाती है मचली को मरा दे का मुनिया बहुत रोती है माँ, इस मचली की एक खास बात थी जिस दिन मैं इसे रोटी खिलाती, उसी दिन ये मोती देती थी पर आपने मेरे बोलने के बाद भी इस मचली को रोटी नहीं खिलाई तो मचली ने भी मोटी नहीं दिया तुम्हारे लालच ने मेरी मचली को मार दिया निर्मला को अपनी गल्टी पर बहुत पच्चतावा हुआ लेकिन क्या करें? वो लोग फिर से गरीब हो गया करें दो लेकिन क्या में क्या जोरा दुम een मौट्ला की वोटी जनके वोраз को स्तGu Nixon मत aí को अपने जनके दोखरें